नमस्कार दोस्तों, टीटीसी जोधपुर की लेक्चर सीरीज़ में आप सभी का स्वागत है। आज वर्कशॉप टेक्नोलॉजी एंड मेट्रोलॉजी, जिसका सब्जेक्ट कोड 209 ME-209 है, उससे आज हम नया टॉपिक सिलेक्ट करेंगे। टॉपिक है आपका फ्रिंज फॉर्मेशन। ये घटनाक्रम हमें समझना है क्योंकि अभी तक हमने सिर्फ एक ही टॉपिक कवर करा है कि भाई व्यतिकरण का सिद्धांत क्या है, जिसके अंदर हमने व्यतिकरण पढ़ लिया, व्यतिकरण के प्रकार पढ़ लिए जो कंस्ट्रक्टिव और डिस्ट्रक्टिव आपके इंटरफेरेंस है। अब है फ्रिंज। फ्रिंज की घटना हमें समझनी इसलिए ज़रूरी है क्योंकि यही हमें flatness, जब हम आगे पढ़ेंगे कि flatness के अंदर कैसे जांच की जाती है समतल सतह की, तो वहाँ पे फ्रिंज के पैटर्न बनते हैं। तो कुछ थोड़ा सा हमें आइडिया हो जाए कि फ्रिंज बोलते किसको हैं, क्या चीज़ है, तो हम उसको आसानी से समझ पाएंगे। तो देखिए फ्रिंज है क्या, इस डायग्राम को देख लीजिए। मैं आपको थोड़ा डायग्राम का अंदाज़ा दे देता हूँ, फिर उसके बाद पढ़ते हैं आगे। ये एक मोनोक्रोमेटिक लाइट सोर्स है, ये देखेंगे अगर आप, ये देखिए ये क्या है, मोनोक्रोमेटिक। मोनोक्रोमेटिक लाइट सोर्स का मतलब एक ऐसा लाइट सोर्स जिसकी लैम्डा फिक्स रहेगी, लैम्डा चेंज नहीं होगी। मैंने अभी अब, अब मैं आपको फिर से बताता हूँ। ये देखिए जैसे ये है एक वेव, अगर आप इसका लैम्डा देख रहे हैं, ये ये लैम्डा इधर से इधर, इधर से इधर, ये सब स्थितियों में लैम्डा क्या रहने वाला है, समान। ऐसी वेव नहीं चाहिए हमारे को, जैसे ये यहाँ लैम्डा इधर आया और ये इधर आ गया, तो यहाँ लैम्डा तो ज़्यादा बड़ा हो गया और यहाँ लैम्डा कम हो गया, इस प्रकार की वेव नहीं होनी चाहिए। तो मोनोक्रोमेटिक ये लाइट सोर्स है जहाँ से आपकी कांस्टेंट लैम्डा की क्या निकलेगा, लाइट निकलेगी। ये लाइट, ये दो स्लेट्स हैं, यहाँ से पास होगी, तो ये बन गया सोर्स वन और ये बन गया सोर्स टू। तो यहाँ से ये सामने स्क्रीन है, यहाँ स्क्रीन पे आकर इस तरीके से इस बिंदु पर इनका क्या होता है, व्यतिकरण होता है। ये लाइक this, ये कुछ आके यूँ टकराती है और ये आके यूँ टकराती है। तो यहाँ पे हमें क्या है कि कभी तो आपको ब्राइटनेस दिखेगी, यानी चमकीला भाग दिखेगा कुछ, और इसके जस्ट बाद आपको कुछ डार्क हिस्सा यानी काला अंधेरा टाइप का एक बैंड दिखाई देगा। उसके बाद फिर से आपको एक चमकीला भाग दिखाई देगा। तो इस तरह का जो पैटर्न बनता है ना, इसी को हम क्या बोलते हैं, फ्रिंजेस बोलते हैं। ठीक है, तो ये आपकी है स्क्रीन। अब देखते हैं आगे कि भाई क्या है फ्रिंज, कैसे है, तो देखेंगे। देखो चित्र में दिखाए अनुसार ए व बी से निकलने वाली रेज की वेवलेंथ समान है। ए व बी से निकलने वाली, यानी जो यहाँ से जो वेव वेव निकलेंगी दोनों का लैम्डा क्या समान है, क्योंकि दोनों का सोर्स क्या है, मोनोक्रोमेटिक लाइट सोर्स है। ठीक है, तो समान है। स्क्रीन पर स्थित बिंदु O1 पर दो रेज आपस में कन्वर्ज हो रही हैं। कन्वर्ज का मतलब वहाँ आके मिल रही हैं। ये देखिए यहाँ पे ये रेज आ रही है, ये लाइक this, ये देखिए ओ बिंदु पर आपकी O1 पे ये आ रही और ये यहाँ से आ रही। बाकी सबको आप एक बार भूल जाइए, मैं आपको यही डायग्राम दिखा देता हूँ।
ये अगर आपका ओ पॉइंट है, ये आपकी स्क्रीन है, ठीक है, और ये है आपका पॉइंट ओ वन। यहाँ से एक रे चली लाइक this, यहाँ आके कन्वर्ज हो रही है और दूसरी रे आ रही है यहाँ से, इससे सोर्स से, ये आके यहाँ कन्वर्ज हो रही है, ठीक है। इसको हमने बोल रखा है नाम ए और ये बोल रखा है बी, ठीक है। शर्त क्या है कि इन दोनों की वेवलेंथ क्या है, बराबर। तो स्क्रीन पर स्थित ओ वन पर रेज क्या हो रही है आपस में, कन्वर्ज हो रही है। चूंकि ध्यान से अगर आप देखेंगे तो ए से ओ वन तक की दूरी वह बिंदु बी से ओ वन तक की दूरी क्या है, बराबर। यानी आप चाहे यहाँ से यहाँ आ जाइए चाहे यहाँ से यहाँ आ जाए तो ये दूरी क्या है, बराबर। अतः दोनों रेज समान फेज में होंगी, दूरी बराबर है तो फेज भी क्या है इनका, बराबर होगा, वह अधिकतम प्रकाश की स्थिति उत्पन्न होगी। इसलिए यहाँ पर यानी केंद्र पर हमेशा क्या होगा, bright region, always bright region होगा। इस कारण से यहाँ पे एक क्या है, चमकीला धब्बा यानी चमकीला हिस्सा, ब्राइट स्पॉट उत्पन्न होगा। अब चलते हैं बिंदु ओ टू पर। यदि मैं आपको चित्र में दिखाऊं तो बिंदु क्या है, ओ टू देखेंगे तो आप ऊपर है, तो मैं आपको यहाँ पे फिर से ओ टू रिप्रोड्यूस करके दिखाता हूँ कि कैसा है ओ टू। ये देखिए, ये आपका ये ए जिसको अपन ने एस वन बोला, ये आपका बी, ये आपकी स्क्रीन, ये बिंदु ओ और ये आपका ओ वन, ठीक है। अब ओ टू मान लीजिए ये बिंदु है, यहाँ आप देखेंगे अगर अपन तो ये देखिए यहाँ से इस वेव को ट्रैवल करनी है इतनी डिस्टेंस, लेकिन इस वेव को जो ये नीचे है इसको कितनी डिस्टेंस ट्रैवल करनी है, ये यहाँ तक। तो हम ये साफ-साफ देख पा रहे होंगे कि ये तय की गई दूरी इस तय की गई दूरी से कम है। यानी अगर मैं कहूँ कि ओ बिंदु ओ टू पर बिंदु ए से ओ टू तक की दूरी बिंदु बी से ओ टू तक की दूरी की तुलना में कम है। यदि B O two minus A O two, भाई अब दोनों में पाथ डिफरेंस तो आ ही गया ना, ऑप्टिकल पाथ डिफरेंस, दोनों का पाथ तो बराबर रहे ही नहीं, यानी पाथ में क्या आ गया, अंतर आ गया, एक बड़ा आ गया एक छोटा आ गया। यदि ये पाथ डिफरेंस, अब स्थिति क्या है कि हाफ ऑफ वेवलेंथ का ऑड नंबर हो, ऑड नंबर यानी इस तरीके से लैम्डा बाई टू हो या थ्री लैम्डा बाई टू हो या फाइव लैम्डा बाई टू हो, ऑड नंबर हो, लैम्डा बाई टू के साथ आगे क्या हो, ऑड नंबर यानी विषम संख्या हो, एक तीन पाँच सात इस तरीके का हो, तो तरंगों के मध्य सदैव 180 डिग्री का फेज डिफरेंस होगा। और कैसी स्थिति आ जाएगी, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस जिसको हमने पढ़ा था। तो बिंदु ओ टू पर क्या आएगी, डार्कनेस, तो वहाँ पे कैसा उत्पन्न होगा, ब्लैक ब्लैक इस तरीके का फ्रिंज, डार्क ब्लैक, तो वहाँ पे डार्क ब्लैक फ्रिंज उत्पन्न होगी।
इस तरीके का एक ब्लैक उत्पन्न होगा। ठीक है, तो स्थितियाँ समझ में आ रही है आपको, फ्रिंजेस का क्या मतलब है। फ्रिंजेस के अंदर ही तो ये पैटर्न बन रहा है, इन्हीं को फ्रिंज बोलते हैं भाई। अल्टरनेटिव जो वाइट, सॉरी अल्टरनेटिव ब्राइट और डार्क जो आपको स्पॉट्स मिल रहे हैं, इन्हीं को फ्रिंज बोलते हैं। इनके फ्रिंज पैटर्न की ही बात हो रही है, इसी को फ्रिंज बोलते हैं। तो क्या क्या स्थिति है, ठीक है, ओ टू बिंदु पर आ गए। अब हम चलते हैं बिंदु ओ थ्री पर। तो देखिए ये बिंदु है ओ थ्री, जब आप देख पा रहे होंगे तो ये सबसे ऊपर वाला बिंदु है। ठीक है, इसको हम दोबारा से यहाँ रिप्रोड्यूस करते हैं ताकि यहीं हमारे को क्लियर हो कि क्या बात करना चाह रहे हैं। तो देखिए ये आपका बिंदु ओ, ये ए और ये बी। ठीक है, वही सेम दोनों का जो आ, क्या कहते हैं, जो यहाँ से वेव निकलेगी दोनों का लैम्डा समान होना चाहिए। ये आपकी स्क्रीन है, ये बिंदु ओ वन और ये हम मान लेते हैं ये है बिंदु ओ थ्री। ठीक है, अब यहाँ से निकलने वाली वेव ये आई यहाँ, तो तय की दूरी कितनी होगी, ए से ओ थ्री। दूसरी वेव आएगी बिंदु बी से, ये आई बिंदु बी से, तो तय की दूरी कितनी होगी, बी ओ थ्री। क्लियर दिख रहा है हमें कि A O three B O three से कम है। ठीक है, कम है तो इसका मतलब फेज डिफरेंस तो फिर से आ गया। ठीक है, लेकिन अब स्थिति ऐसी हो जाए अगर कि इन दोनों का जो फेज डिफरेंस है वो इवन नंबर हो जाए हाफ ऑफ वेवलेंथ का, यानी अगर वेवलेंथ है लैम्डा बाई टू, यहाँ पे इवन नंबर आ जाए, इवन नंबर यानी दो, चार, छः, आठ, इस तरीके के यदि नंबर आ जाएं तब क्या होगा, तरंगों का जो फेज़ होगा वो फिर से एक समान हो जाएगा। ठीक है, तो वहाँ पर कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस उत्पन्न होगा और अधिकतम प्रकाश की स्थिति उत्पन्न हो जाएगी। तो इस कारण से यहाँ क्या होगा, एक ब्राइट ब्राइट स्पॉट उत्पन्न होगा। तो इस प्रकार से निरंतर बिंदु ओ से ऊपर व नीचे बार ब्राइट व डार्क एरिया, यानी चमकीला और डार्क यानी आपका क्या कहते हैं अंधकार वाला, यानी बिल्कुल काला काला टाइप का है ना, तो डार्क एरिया बनते हैं तो उसे फ्रिंजेस या इंटरफेरेंस बैंड कहा जाता है। समझ में आई ये चीज़ आपको भाई, इंटरफेरेंस किसको कहते हैं और ये फ्रिंजेस क्या है, क्यों पढ़ रहे हैं हम इनको, ये आगे काम आने वाले। तो कुछ एक आइडिया होना ज़रूरी है कि ये फ्रिंजेस, क्योंकि आगे हम सीधा वर्ड लेंगे कि इसके अंदर इंटरफेरेंस के कारण फ्रिंजेस बनती हैं, तो क्या होनी चाहिए फ्रिंजेस, ये फ्रिंजेस हैं और किस कारण से बनती हैं ये मैं आपको सब बता चुका हूँ भाई, ये है। तो कुल मिला के इसका जो कंक्लूज़न निकल रहा है वो हमारे सामने ये आ रहा है कि यदि दोनों द्वारा किसी बिंदु पर, यानी मान लीजिए दो वे पहुंच रही हैं, जैसे एक ये पहुंच रही है और एक ये पहुंच रही है, दोनों द्वारा तय की गई दूरी समान है, यानी जब पाथ में डिफरेंस ही नहीं है कोई, तो दोनों क्या होंगी, समान फेज में होंगी।
ओके, और जब समान फेज में होंगी तो वहाँ पे कौन सा क्या उत्पन्न होगा, ब्राइट स्पॉट, चमकीला हिस्सा वहाँ आपको दिखने वाला है। क्लियर है। अब स्थिति आती है कि मान लीजिए दोनों के अंदर फेज डिफरेंस है, यानी पाथ का डिफरेंस है, एक छोटी हो जाती है दूरी और एक बड़ी हो जाती है। अब इसमें भी दो स्थितियां हैं। नंबर वन कि यदि path difference lambda by two का ऑड नंबर है, यानी कि विषम संख्या है यहाँ पे आगे, तब तो वहाँ पे 180 डिग्री का फेज डिफरेंस होगा और डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस होगा, और वहाँ पे आपको क्या दिखाई देगा, डार्क स्पॉट। ठीक है, वहाँ क्या दिखाई देगा आपको, डार्क स्पॉट। लेकिन दूसरी स्थिति क्या है कि जब लैम्डा बाई टू का यानी हाफ ऑफ वेवलेंथ का इवन नंबर हो, क्या हो, इवन नंबर हो, तब वो फिर से क्या हो जाएंगे, सेम फेज में, और वहाँ पे आपको क्या मिलने वाला है, सेम फेज होते ही ब्राइट स्पॉट। क्या मिलेगा, ब्राइट स्पॉट। अब फ्रिंजेस दिखती कैसे हैं भाई, अभी ये थ्योरी से हमें कुछ कुछ तो समझ आने लगा कि भाई कुछ फ्रिंज होती हैं, ऐसा कुछ ही बात करना चाह रहे हैं। तो फ्रिंजेस दिखती कैसे हैं, देखिए मान लीजिए ये एक विंग साइट है जहां मैं देख रहा हूँ कि फ्रिंजेस कैसी हैं। तो फ्रिंजेस कुछ ऐसी दिखाई देंगी, कुछ आपको ये ब्लैक, फिर थोड़ा सा ब्राइट स्पॉट, फिर से ये ब्लैक स्पॉट, फिर से वाइट स्पॉट, फिर से ब्लैक स्पॉट लाइक दिस, फिर से वाइट ब्राइट, तो ये फिर से इस तरीके से ये फ्रिंजेस के पैटर्न है। ठीक है, तो जहाँ जहाँ ये ब्लैक दिखाई दे रही है आपको ये फ्रिंजेस है ना, ये पैटर्न, तो यहाँ पे तो क्या है, डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है और डार्क स्पॉट है, और इनके बीच में ये, ये सारा, ये वाला, ये वाला, ये, ये, ये सारे क्या है, ब्राइट स्पॉट है। यानी यहाँ पे क्या है, कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस है, या यूँ कहूँ कि दोनों फेज़ के अंदर पाथ डिफरेंस है तो भी वो इवन नंबर का है, और या फिर पाथ डिफरेंस नहीं है, और इधर क्या है, जो पाथ डिफरेंस है वो ऑड नंबर का है, इसलिए वहाँ पे डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस उत्पन्न होगा। अब देखिए इससे कुछ जुड़ी महत्वपूर्ण बातें हैं, वो क्या हैं कि यदि दो सोर्स के मध्य सेपरेशन क्या होना चाहिए, टू डी कम होना चाहिए। जब टू डी का मान कम होगा तो फ्रिंजेस विड्थ, फ्रिंजेस विड्थ को किस तरीके से निकाला जाता है, capital D into lambda upon में टू डी। ये टू डी कहाँ था, देखिए मैं आपको बताता हूँ। हमने ये डायग्राम बनाया था कुछ इस तरीके से, यहाँ हमने लिखा था ए और यहाँ लिखा था बी, ठीक है, और यहाँ थी हमारी स्क्रीन जहाँ फ्रिंज के पैटर्न बन रहे थे। तो इस जगह से यानी सोर्स से स्क्रीन तक की जो दूरी थी वो तो थी आपकी कैपिटल डी, और इन दोनों सेपरेशन के मध्य, ये दोनों सोर्स थे, इनके मध्य जो दूरी है वो है आपकी टू डी। ठीक है, ये देखिए आपको डायग्राम में दिखाए थे, ये देखिए, ये दिख रहा है आपको, ये आपके दोनों सोर्स के मध्य का सेपरेशन है और यहाँ से यहाँ तक की ये दूरी है कैपिटल डी। तो दो सोर्स के मध्य separation two D, two D का मान क्या होना चाहिए, कम होना चाहिए। जब टू डी का मान कम होगा तो फ्रिंज की जो चौड़ाई है उसका मान क्या होगा, ज़्यादा होगा। और फ्रिंज की चौड़ाई अगर ज़्यादा होगी तो फ्रिंज क्या करेगी, बहुत सेपरेटली विजिबल होंगी, यानी आप देख पाओगे कि एक फ्रिंज ये दिख रही है, फिर वाइट है, फिर ये है, तो बहुत बीच का गैप क्या होगा फ्रिंजेस का, अच्छा गैप होगा तो आप आसानी से उसको ऑब्जर्व कर पाओगे। इसके विपरीत यदि टू डी का मान ज़्यादा हो जाए, यानी ये जो दो सोर्स थे बहुत दूर दूर हो जाएं दोनों से, तो आंखों की लिमिटिंग रिजॉल्विंग पावर, यानी कुछ आंखों की अपनी लिमिटेड पावर है, उसकी वजह से फ्रिंज सेपरेटली विजिबल नहीं होंगी, अब आपको फ्रिंज एक दूसरे के ऊपर दिखाई देंगी। तो ये क्या है कि इसके इफ़ेक्ट हैं कि भाई दो सोर्सेज के बीच में कितनी दूरी मेंटेन की जाए या आपकी स्क्रीन और उसके बीच में दूरी कितनी हो। तो दो सोर्स व स्क्रीन के मध्य की दूरी जिसको डी कहते हैं, इसका मान हमेशा क्या होना चाहिए, ज़्यादा होती है। ये देख लीजिए ना आप, सिंपल सा फॉर्मूले से अगर अपन डिस्कस करें तो ये देखिए क्या है, डी लैम्डा अपॉन में टू डी। ये तो क्लियर है कि ये क्या है, फ्रिंज की विड्थ, इसको अपन लिख देते हैं फ्रिंज विड्थ। ये मेरे को ज़्यादा रखनी है, क्यों रखनी है, ये ज़्यादा रखने से मेरे को जो फ्रिंजेस हैं वो आसानी से दिखाई देती हैं सेपरेटली, बिल्कुल आसानी से मैं देख सकता हूँ इसके अंदर इतनी फ्रिंजेस हैं। तो लैम्डा तो हम पहली बात कर चुके हैं कि भाई मोनोक्रोमेटिक लाइट सोर्स है तो लैम्डा तो कांस्टेंट रहना रहना है। तो हमारे पास ये एक पैरामीटर तो डी बचता आ रही है, टू डी बचता है, सिर्फ इसी के साथ हम जो है चेंजेस कर सकते हैं। तो इसका मान बढ़ाने के लिए हमारे पास एक तो ऑप्शन है कि टू डी के मान को घटा दो, जो हमने पहले ऑप्शन में पढ़ लिया, और दूसरा ऑप्शन क्या है, इस डी के मान को बढ़ा दो। तो देखिए कि मध्य की दूरी का मान क्या है, ज़्यादा ही होना चाहिए। अगर ये ज़्यादा नहीं होगा तो एफ डी का, सॉरी क्या फ्रिंज की विड्थ का मान क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ें हैं, इस तरीके से ये फ्रिंज को हम पढ़ सकते हैं। ठीक है, अब आगे चलते हैं, interferometry भाई आ, किस तरीके से अप्लाई की जाती है।